हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि Sharkoferrol-Vet देने के फायदे। सभी पशुओं को, कौन कौन से पशुओं को यदि Sharkoferrol-Vet देंगे तो कितना फ़ायदा होगा, कितनी डोज देनी चाहिए, प्रेग्नेंट पशुओं को देंगे तो क्या फ़ायदा होगा, देना सही है नहीं, दुधारू पशुओं को कौन से मौसम में किस तरह की स्थिति यदि पशु में हो जाए तो आप इस सार्कोफेरोल का प्रयोग कर सकते हैं, या किस तरह की डिजीज़ हो जाए उन डिजीज़ का भी नाम बताऊंगा, उस तरह की बीमारियों में आप इस सार्कोफेरोल का प्रयोग करेंगे तो क्या फ़ायदा देखने को मिलेगा। कहने का मतलब है कि सार्कोफेरोल के बारे में आज की वीडियो के अंदर आपको डिटेल से बताऊंगा। वैसे सार्कोफेरोल की वीडियो बनी हुई है, लेकिन बहुत इस तरह कमेंट्स आ रहे थे कि सर सार्कोफेरोल के बारे में एक आप डिटेल से एक वीडियो बना करके दें कि ये सार्कोफेरोल पशुओं में क्या क्या काम करती है, इसकी कितनी डोज पशुओं में देनी चाहिए। वीडियो लंबी हो सकती है लेकिन स्किप करके मत देखना, पूरा देखना। देखो, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो आपको सार्कोफेरोल है इसके अंदर आता क्या क्या है। तो सार्कोफेरोल के अंदर क्या क्या आता है, देखो इसके अंदर कैल कैल्शियम ग्लूकोनेट आता है, फेरस अमोनियम सिट्रेट आता है, कॉपर सल्फेट आता है, कोबाल्ट क्लोराइड आता है, और इसके अंदर निकोटिनमाइड आता है, biotin, folic acid, vitamin B बारह। कहने का मतलब है कि इसके अंदर सिर्फ आयरन ही नहीं, अदर जो विटामिन्स हैं वह भी इसके अंदर मिली हुई होती हैं, जो कि आपके पशु के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट है। अब देखो, सबसे पहले तो आपको बताऊं, जिस तरह से यदि आपके पशुओं में ब्लड में आर बी सी या हीमोग्लोबिन की मात्रा डाउन हो चुकी है, अब हीमोग्लोबिन यानी ब्लड की मात्रा, कहने का मतलब है कि खून की यदि कमी है पशुओं में तो उस स्थिति में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। अब किस तरह के रोग के अंदर, जिस तरह से यदि पी पी एच हो गया, पोस्ट पार्चुरेंट हीमोग्लोबिन एरिया हो गया, बेसिलरी हीमोग्लोबिन एरिया हो गया, थिलियोसिस जैसे प्रोटोजोआ जनित रोग हो गया, थिलेरियोसिस, बेबियोसिस, एनाप्लाज्मोसिस, जो इस तरह के रोग हो जाते हैं, उस तरह के रोगों में जिस प्रकार से सरा हो गया, ये रोग क्या करते हैं कि पशुओं में ब्लड को बहुत ही ज़्यादा इसके अंदर लॉस होता है आर बी सी का। तो पशुओं में ब्लड में हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ाने के लिए आप सपोर्ट थेरेपी के तौर पर इस Sharkoferrol-Vet का प्रयोग कर सकते हैं। कितनी डोज है वो भी बताऊंगा। इसे यदि आप डोज यदि ज़्यादा देंगे तो कई बार नुकसान भी हो सकता है। जो भी यदि प्रोटोजोआ जनित रोग हो गया उस स्थिति में आप सपोर्ट थेरेपी के तौर पर आप प्रयोग कर सकते हैं। ये आयरन टॉनिक है, सबसे अच्छा रिजल्ट मिलता है। कोई भी आयरन टॉनिक यदि किसी भी तरह के यदि प्रोटोजोआ जनित रोग हो जाता है या टिक माइट्स फ्लाई यानी जू चिंचड़ या किलनी से होने वाले जो भी पशु में रोग हैं उसकी वजह से यदि दिक्कत है तो आप सपोर्ट थेरेपी के तौर पर आप इस Sharkoferrol-Vet का प्रयोग कर सकते हैं, सबसे अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। यदि आप उसमें इंजेक्शन का यदि प्रयोग करते हैं तो वह पशु की जान ले सकता है, लेकिन आप इसमें जिस तरह से ये टॉनिक का यदि आप प्रयोग करते हैं तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है।
इसी के साथ यदि आपका पशु कमज़ोर है, कमज़ोर पशु है तो उसमें भी आप इसका प्रयोग करें। कमज़ोरी से उबारने में इस आयरन टॉनिक का सबसे अच्छा रोल है। प्रेग्नेंट पशुओं में, अब गाभिन पशुओं में क्या होता है कि फोलिक एसिड की भी ज़रूरत पड़ती है, आयरन की भी आवश्यकता पड़ती है, तो जो पशु प्रेग्नेंट है तो उन पशुओं में भी आप इस Sharkoferrol का प्रयोग कर सकते हैं। या जो पशु हीट में नहीं आ रहे हैं, बार बार रिपीट हो रहे हैं, जिनकी कंसेप्शन रेट डाउन हो रही है, तो उस स्थिति में भी इसमें iron, folic acid, vitamin B बारह की है जो कि पशुओं के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तो उस स्थिति में भी आप इस Sharkoferrol-Vet का प्रयोग पशुओं में करवा सकते हैं, वहाँ पर भी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। इसी के साथ पशुओं में जिस तरह से दूध की मात्रा कम हो गई है तो आप जो भी यदि प्रोडक्ट यदि प्रयोग कर रहे हैं तो उनके साथ इसका प्रयोग पशुओं में करवा सकते हैं, वहाँ पर भी आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। देखो जिस तरह से ये साढ़े चार सौ ग्राम में आती है, ये एक के जी में आती है, इसी तरह से ढाई के जी में, इस तरह से इसकी अलग अलग जो पैकिंग आती है। अब कई बार पशु यदि पाइका रोग से ग्रसित है, पाइका मतलब अपशिष्ट पदार्थ खा रहा है, खा अखाद्य वस्तुएं खा रहा है, जिसमें पशु मिट्टी है, गोबर है, प्लास्टिक है, चमड़ा है, या खुद का यूरिन पीता है, या कोई गंदगी इसी तरह की चीज़ें यदि पशु उठाता है, चाहे आपकी गाय भैंस हो, भेड़ बकरी हो, अदर जो एनिमल्स हैं, उनमें आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, वहाँ पर इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। कहने का मतलब है कि उस स्थिति में भी यदि आप इसका प्रयोग करेंगे तो इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसी के साथ यदि पशु स्ट्रेस में आ जाता है, तनाव में आ जाता है, तनाव किसी भी हो सकता है, या तो एनवायरनमेंट चेंज होता है उसकी वजह से पशु स्ट्रेस में आता है, तो वहाँ पर इसका प्रयोग कर सकते हैं। जिस तरह से अब गर्मियाँ पड़ रही हैं, बहुत ज़्यादा गर्मियाँ पड़ रही हैं, तो गर्मी में जब पशु बहुत ज़्यादा हाँफ रहा है उस स्थिति में आप इसका प्रयोग पशुओं में करवा सकते हैं। पानी में घोल करके आप उस पशु को पिलाएं, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। जो पशु हाँफ रहा है, जो पशु में सांस लेने में दिक्कत आ रही है, दूध दारू पशु उनका अचानक दूध डाउन हो गया है, तो वहाँ पर इसका प्रयोग करवाएं। इसी के साथ यदि पशु में जिस प्रकार से सर्दी का मौसम है, तो कहने का मतलब है कि किसी भी मौसम में आप इस Sharkoferrol-Vet का प्रयोग पशुओं में करवा सकते हैं, साइड इफेक्ट पशुओं में देखने को नहीं मिलेगा। अब कौन कौन से रोग के अंदर आप इसका प्रयोग करवा सकते हैं, जिस तरह से यदि पशु में किसी तरह की इंडाइजेशन से संबंधित हो, क्रोनिक इलनेस में हो, कई दिनों से यदि पशु बीमार है वहाँ पर करवा सकते हैं। कई तरह की जो मेटाबॉलिक डिजीज़ हो जाती हैं, जिस तरह से मैंने बताया कि पी पी एच है, अदर है, मिल्क फीवर, कीटोसिस, इनमें आप सपोर्ट थेरेपी के तौर पर इनका प्रयोग करवा सकते हैं। या कई जो प्रोटोजोआ जनित रोग हो गए जिसमें बेबियोसिस, थिलीरियोसिस, एनाप्लाज्मोसिस, सर्रा, इस तरह के रोगों के अंदर भी आप इसका प्रयोग सपोर्ट थेरेपी के तौर पर साथ में पशुओं में जल्दी रिकवरी के लेने के तौर पर करवा सकते हैं। आप देखो इसकी डोज क्या होती है।
डोज यदि आपकी गाय भैंस है तो इसके अंदर जैसे कम बॉडी वेट है, जो बड़ी जो अडल्ट है, बड़ी का मतलब है कि जो दूध देने वाली गाय भैंस है, उनमें आप जिनका बॉडी वेट कम है तो आप इसे तीस ग्राम, और जिनका बॉडी वेट ज़्यादा है चार सौ पाँच सौ के जी तक है तो इन्हें आप पचास ग्राम, यानी तीस ग्राम से लेकर के पचास ग्राम से ज़्यादा पर डे के हिसाब से इसकी डोज नहीं देनी चाहिए। एक बात और बताना चाहता हूँ कि जो आयरन टॉनिक है इसकी डोज आप कभी भी एक्स्ट्रा ना दें। कई बार यदि आप प्रेग्नेंट पशु है उस स्थिति में यदि आप इसका आयरन टॉनिक का यदि प्रयोग ज़्यादा करते हैं तो भी दिक्कत कर सकता है, इसलिए आप इसकी डोज लिमिट तीस से ग्राम से लेकर के पचास ग्राम देना किसमें है, पानी में घोल करके भी पशुओं को पिला सकते हैं, अच्छा रिजल्ट मिलता है। या कोई जो इस तरह क्योंकि ये चटनी है तो आप इसको किसी में घोल करके, बाण मिश्रण है उसमें घोल करके भी उस पशु को खिला सकते हैं, या डायरेक्ट भी आप पशु को दे सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। इसी के साथ जिस प्रकार से काफ हैं, भेड़ बकरियां हैं, तो इन्हें आप दस ग्राम, जिनका बॉडी वेट थोड़ा ज़्यादा है तो पंद्रह ग्राम पर डे के हिसाब से उनमें भी प्रयोग कर सकते हैं। इसी के साथ सुअर है, सुअर के अंदर भी आप दस ग्राम से लेकर के बीस ग्राम पर डे के हिसाब से सुअर के अंदर भी, सुअर में भी क्या है कि आयरन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, उसका वज़न लेने के लिए, उसमें उसकी वज़न बढ़ाने के लिए, ब्लड की मात्रा को बढ़ाने के लिए इसमें आयरन टॉनिक का सुअर फार्म वाले बहुत ज़्यादा इसका प्रयोग करते हैं और करना भी चाहिए, बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। ये किस कौन से पशुओं को, गाय, भैंस, भेड़, बकरी, सुअर, ऊँट, ऊँट को भी आप दे सकते हैं। ऊँट की डोज होती है दस ग्राम पर सौ के जी बॉडी वेट। जिस तरह से छह सौ के जी का ऊँट है तो आप इसे साठ ग्राम तक प्रयोग कर सकते हैं। देना कैसे, सभी तरह के पशु हैं, प्रेग्नेंट पशु हैं, दूध देने वाले पशु हैं, सभी तरह के पशुओं के लिए सेफ है। नुकसान इसके ना के बराबर है, फायदे फायदे ही पशुओं के लिए हैं। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक या वेटरनरी असिस्टेंट हैं उनके साथ शेयर करें। इसी तरह से आपको और भी वीडियो चाहिए तो नीचे के कमेंट में लिखें, इसी के अनुरूप आपको अलग प्रोडक्ट के बारे में भी इस चैनल पर वीडियो मिल जाएंगी। Thanks, धन्यवाद।